नमस्कार दोस्तों, welcome to lecture number 61 of physics optional for upsc cse। And आज आप लोगों का प्रीलिम्स uh, मुझे नहीं पता कैसा गया। काफ़ी सारे लोगों का अच्छा गया, काफ़ी सारे लोगों का बुरा गया, जो ओल्ड लोगों ने फ़ोन uh, किया था। तो देखिए दोस्तों, uh, अगर आपका नहीं भी निकल रहा है तो हाँ, डिसहार्टन होने की ज़रूरत नहीं है। You can always give the next attempt, okay. So don't be disheartened about it, ठीक है। अभी ये जो सिक्सटी फर्स्ट लेक्चर है, इसमें आपको बेसिकली मैं दो अनाउंसमेंट पहले करना चाहूँगा, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। आ, एक कन्हैया मुर्मू करके एक लड़का है, उसने उ, उसका काफ़ी डिमांड है कि ट्यूटोरियल शीट सॉल्व कर दो जो डायस एकेडमी की है। तो yes, I will do that, don't worry about it, ठीक है। तो कन्हैया मुर्मू, आप अगर सुन रहे हैं मुझे तो आ, आप मुझे पंद्रह मिनट, पंद्रह दिन दीजिए, पंद्रह बीस दिन दीजिए, उसके बाद में आपको डायस एकेडमी की ट्यूटोरियल शीट सॉल्व मिल जाएगी, सॉल्व भी मिल जाएगी और उस क्या बोलते हैं, उस पर लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, ठीक है, लेक्चर सीरीज भी मिल जाएगी, ठीक है। ये डिमांड नंबर वन थी। डिमांड नंबर टू थी शालिनी से, ठीक है। शालिनी का कहना था कि सर जीएस भी प्रोवाइड करवाओ, ठीक है। So yes, GS will also be provided, don't worry about it, ठीक है। बट थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि मैं टीम के रूप में नहीं हूँ, मैं अकेला व्यक्ति हूँ, तो <laughs> मुझे थोड़ा टाइम लग सकता है, but yes I will do that also, ठीक है। जीएस भी हम करेंगे, ठीक है, तो डोंट वरी अबाउट that, ठीक है। तो अभी तो physics optional की बात करते हैं, lecture number 61। So hopefully Shalini का भी जो है इशू रिजॉल्व हो गया होगा। अब वो मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा कि कब आएगा जीएस का कोर्स, ठीक है ना। जीएस का मतलब सारे जितने भी सब्जेक्ट है उनका, ठीक है। I will prefer to start with science and tech, okay. I will start with science and tech and then we will move to other subjects, okay. So और साथों साथ इंट्रोडक्शन थोड़ा लंबा हो तो चलेगा, लेकिन मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि if someone of you, someone amongst you is not comfortable in Hindi, तो for those persons I have launched a new course in complete English also. So that course, uh, ha-, uh, only one lecture has been done in that course, okay. So I will provide the playlist when at least 5 or 6 lectures of that, uh, English course are over. After that I will provide its playlist also, okay. So you can watch, uh, that, but, uh, right now, uh, Hi-, Hindi से अभी काम चला लो, ठीक है ना। So see, determine the number of degrees of freedom in each of the following cases. ये क्वेश्चन ऐसा कुछ कह रहा है, ठीक है ना। तो, अ, ये क्या बोल रहा है? Particle moving in a space curve, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, number of degrees of freedom in each of the following cases, मतलब particle moving in a space curve बोल रहा है। अब मैंने आपको degrees of freedom के जो फिफ्टी नाइन्थ और सिक्सटीथ क्लास में जो बताए थे कंसेप्ट्स, वही लगाने। वो क्या बोल रहा है? Particle moving in a given space curve, ठीक है ना, ऑप्शन ये क्वेश्चन ए। तो देखिए, a curve can be described by the parametric equations, ठीक है ना। पैरामीट्रिक इक्वेशंस कहते हैं, आपने मैथ्स में पढ़ा होगा कि पैरामीट्रिक इक्वेशंस होती है, ठीक है ना। जैसे कि आ, कोई कर्व है, ठीक है ना, जैसे मान लीजिए x square plus y square plus z square equal to two, ऐसा कोई कर्व है सपोज, ठीक है ना। तो क्या है दोस्तों कि इसमें degrees of freedom आपको निकालना है कि इसी इसी कर्व के अबाउट अगर पार्टिकल मूव कर रहा है तो इसी कर्व के अबाउट अगर वो मूव कर रहा है तो बेसिकली इसकी degrees of freedom क्या होगी, ये निकालना है, ठीक है ना। तो अगर कोई भी कर्व जो है, कोई भी कर्व है, उसको आप पैरामीट्रिक इक्वेशन के रूप में दिखा सकते हैं। समझ में आ रही बात मेरी? सो, जैसे x जो है वो फंक्शन होगा s का, where s is a parameter, y भी फंक्शन होगा s का और z भी फंक्शन होगा s का, ठीक है ना। These are called parametric equations. Now in mechanics ये एक आर्बिट्ररी पैरामीटर s के बजाय अधिकतर अधिकांश केसेस में s के बजाय टाइम t एक पैरामीटर आता है, ठीक है ना, इन मैकेनिक्स, ठीक है। सो तो बेसिकली होता क्या है कि, कि आप लोग जो वो बचपन में जो पढ़ते थे ना, एकदम ही इलेवन ट्वेल्थ में जो पढ़ा होगा कि पैरामीट्रिक इक्वेशन मतलब x equal to two t दिया होता था, y equal to T दिया होता था और z equal to दिया होता था three t square plus one suppose, ठीक है ना, three t square plus one, ठीक है। So x is also function of t, ठीक है ना। तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ फंक्शन ऑफ टी, ठीक है ना। X is a function of t, y is also a function of t and z is also a function of t, ठीक है ना। अब इनको इनको आप फिर सब्सटीट्यूशन करते थे, जैसे यहाँ पे x equal to two t है, y equal to T है, तो x equal to two y के बराबर आएगा, ठीक है ना, x equal to two y के बराबर आएगा। फिर y equal to T है, z में डालोगे, ये मैंने जानबूझ के ईजी एग्जाम्पल लिया समझ में आने के लिए, y equal to T है, z में डालोगे तो three y square plus one आएगा, ठीक है ना, z equal to three y square plus one आएगा। समझ में आ रही है बात मेरी? और यहाँ से ये जो है x equal to two y, इसको यहाँ सब्सटीट्यूट करोगे तो z और x में रिलेशन आएगा, ठीक है ना। तो x और y में रिलेशन मिल गया, y और z में रिलेशन मिल गया और x और z में रिलेशन मिल गया, ठीक है ना। So every every variable every variable is dependent on other two variables, ठीक है ना? समझ में आ रही बात मेरी? क्योंकि देखिए x जो है वो s के टर्म्स में है, y जो है वो भी s के टर्म्स में है, z जो है वो भी s के टर्म्स में है, ठीक है ना? तो s एक ऐसा पैरामीटर है जिस s को अगर मैं एलिमिनेट कर दूँ, इस s, s ऐसा पैरामीटर है जिसको अगर मैं एलिमिनेट कर दूँ तो मेरा x y z के बीच में रिलेशन आ जाएगा, ठीक है ना? और अगर मेरा एक्स वाई जेड के बीच में रिलेशन आ गया तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर मैं x जानता हूँ, अगर मैं x को इंडिपेंडेंट मान लूँ, जैसे जो मेरा कर्व है, सपोज मान लीजिए मैं वही कर्व लेता हूँ हमेशा की तरह ईजी वाला, x square plus y square plus z square equal to two, ऐसा कर्व लिया मैंने, ठीक है ना? तो ये जो कर्व है इसमें मान लीजिए आप x को इंडिपेंडेंट मान लेते हैं, ठीक है ना? तो x को इंडिपेंडेंट मान लेंगे तो x square will be equal to two minus y square minus z square, ठीक है ना? अगर y को इंडिपेंडेंट मान लेते हो तो x and z will be dependent because y square equal to two minus x square minus z square you can write. और अगर z को इंडिपेंडेंट मान लेते हो तो बाकी के दो उस पर डिपेंडेंट आ जाएंगे, ठीक है ना? तो z square will be equal to two minus x square minus y square. समझ में आ रही ना बात मेरी? तो जो जो आपका फ्री पार्टिकल होता है, ठीक है ना, जो पार्टिकल पूरे के पूरे स्पेस में मूव करने के लिए फ्री होता है, उसके तो तीन degrees of freedom होते हैं, राइट, ठीक है ना। देखिए जो आपका पार्टिकल स्पेस में मूव करने के लिए फ्री होता है उसके थ्री degrees of freedom होते हैं, एक्स डायरेक्शन में, वाई डायरेक्शन में और जेड डायरेक्शन में। लेकिन अगर कोई पार्टिकल स्पेस कर्व पे मूव करा रहे हो, ठीक है ना, not space, I am saying space curve, space में मूव कराने में और स्पेस कर्व में मूव कराने में फ़र्क है, ठीक है ना। स्पेस कर्व में मूव करा रहे हो मतलब एक्स वाई जेड के बीच में कुछ फिक्स रिलेशनशिप आ गई, और अगर only given space, only space लिखा हुआ है तो एक्स वाई जेड के बीच में रिलेशन नहीं है फिर, ठीक है ना, those are independent of each other then. समझ में आ रही बात? तो x square plus y square plus z square equal to two है सपोज, तो अगर पार्टिकल मूव कर जाता है स्पेस कर्व में तो ऐसी स्थिति में जो एक्स और वाई, जैसे आप क्या होता है, जैसे थ्री आते हैं आपके पार्टिकल के degrees of freedom, अगर वो स्पेस में मूव करने को फ्री हो, अगर आप स्पेस कर्व पे रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो तो बेसिकली जैसे आपने इस स्पेस कर्व पे अगर रेस्ट्रिक्ट किया है तो आप क्या करेंगे, आप ये एक्स स्क्वायर को two minus y square minus z square लिखेंगे। तो basically you have put two constraints, ठीक है ना, दो कंस्ट्रेंट डाले हो आपने। दो कंस्ट्रेंट कौन से कौन से डाले हो कि y और अपने आपने x को इंडिपेंडेंट माना ना, तो आपने कंस्ट्रेंट क्या क्या डाला, कि कंस्ट्रेंट ये डाला कि y and z are dependent, ये कंस्ट्रेंट डाला, ठीक है ना। X independent बोला तो y and z are dependent, ये कंस्ट्रेंट डाल दिया ना भाई आपने। समझ में आ रही है बात मेरी? तो तो दो चीजें डिपेंडेंट हो गई, मतलब y and z restrict हो गए, तो थ्री माइनस टू, ठीक है ना, समझ में आ रही बात मेरी, is equal to one. समझ में आ रही बात?
ये अगर प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे होंगे तो ये बात समझ में नहीं आएगी, ठीक है ना। तो तीन, तीन में से दो को उड़ा दूंगा क्योंकि जो दो वेरिएबल है वो डिपेंडेंट है एंड they are constraint, क्योंकि एक्स को इंडिपेंडेंट माना तो वाई एंड जेड डिपेंडेंट आ गए एक्स पे, और अगर वाई को इंडिपेंडेंट माना तो एक्स और जेड डिपेंडेंट आ गए वाई पे, और अगर जेड को इंडिपेंडेंट माना तो एक्स और वाई डिपेंडेंट आ गए जेड पे। समझ में आ रही बात मेरी? So every other two variables, मतलब कि आप दो कोऑर्डिनेट को रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो, इसका मतलब, ठीक है ना। तीन एक्स और वाई और जेड के बीच में रिलेशन आपने लिख दिया है, इसका मतलब आप दो कोऑर्डिनेट को रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो, ठीक है ना। तो दो कोऑर्डिनेट आपके शुरू में इनिशियल degrees of freedom थी थ्री, पर आपने कर दिया उसको रेस्ट्रिक्ट एक स्पेस कर्व के अलॉन्ग, स्पेस कर्व के अलॉन्ग जैसे ही रेस्ट्रिक्ट किया तो दो वेरिएबल डिपेंडेंट हो गए, दो वेरिएबल डिपेंडेंट हो गए मतलब कितने कंस्ट्रेंट हो गए, दो कंस्ट्रेंट हो गए। तो initial number of degrees of freedom in free state minus number of constraint gives the actual degrees of freedom. समझ में आ रही है ना बात मेरी? So that's how the option number A has the answer one. समझ में आ रही ना बात? सो, ऐसा आपको लिखना पड़ सकता है, ये ऐसा भी इजी क्वेश्चन कभी कभी आ जाता है, यूपीएससी में दिख जाता है, ठीक है ना। तो ऐसा मत समझिए कि हमेशा हाई फाई ही क्वेश्चन आएंगे, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। कभी कभी एकदम इजी क्वेश्चन भी आ जाते हैं। जैसे न्यूक्लियर फिजिक्स जो है आपका, न्यूक्लियर फिजिक्स में कभी कभी इतना आ, क्या नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स पर वो कैलकुलेट कर कैलकुलेशन आ जाता है कभी कभी, ठीक है ना। तो वो कैलकुलेशन भी बहुत वन ऑफ द ईजीएस्ट वाला है, ठीक है ना। तो ऐसी इजी चीज़ें भी आती रहती है, ठीक है। So five particles moving freely in space, अगर ये बी ऑप्शन की मैं बात करूँ तो देखिए, each particle requires two coordinates to specified position in the plane, ठीक है ना। देखिए five particle moving freely in a plane plane बोला है, ठीक है। अभी अब फाइव पार्टिकल है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर पांच पार्टिकल, मेरे पांच पार्टिकल अगर स्पेस में मूव करने को फ्री हो, अभी के लिए प्लेन को भूल जाओ, अभी के लिए कंसिडर करो कि स्पेस हो, ठीक है ना। अगर स्पेस है तो स्पेस में पांच पार्टिकल अगर है तो स्पेस में पांच पार्टिकल का क्या होगा कि तीन तीन होंगे, इसका एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट होंगे, X one comma Y one comma Z one होगा, इसका X two comma Y two comma Z two coordinate होंगे, इसके X three comma Y three comma Z three होंगे, इसके X four comma Y four comma Z four होंगे, इसके X five comma Y Y five comma Z five होंगे। समझ में आ रही है ना बात? और आपने एक्स वाई जेड को कुछ रेस्ट्रिक्ट भी नहीं किया है, ठीक है ना। तो क्या आ जाएगा, फाइव इंटू थ्री आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि एक्स वाई जेड के बीच में कोई रिलेशन नहीं है तो they are independent, वो इंडिपेंडेंट होंगे तो फाइव इंटू थ्री आएंगे, total degrees of freedom fifteen आएगी। अब यहाँ पे क्या बोला है, instead of a space it is saying plane, ठीक है ना। स्पेस के बजाय प्लेन हो गया, तो स्पेस में तो आप एक्स वाई जेड एक्सिस के अलॉन्ग मूव कराते थे, स्पेस में, ठीक है ना। तो तीन कोऑर्डिनेट थे आपके हर एक पार्टिकल के। लेकिन अगर आप ओनली एक्स वाई प्लेन में मूव कर रहा है पार्टिकल ऐसा कहते हो, तो ओनली एक्स वाई प्लेन पे अगर मूव करेगा तो एक्स और वाई ये जो है this will be what, अगर प्लेन पे ही मूव करा रहे हो भाई तो एक्स और वाई जो है, uh, these are going to be, uh, independent of each other. And the third thing, जो जेड कंपोनेंट है, जो जेड तो ना के बराबर है, ठीक है ना, है ही नहीं हो, क्योंकि आपने प्लेन पे मूव करने के लिए रेस्ट्रिक्ट कर दिया, तो जो इसके परपेंडिकुलर जो प्लेन होगा एक्स वाई प्लेन के, एक्स वाई प्लेन के परपेंडिकुलर वाला जो प्लेन होगा वो परपेंडिकुलर वाला प्लेन आपके काम ही काम का ही नहीं है, क्योंकि वो परपेंडिकुलर जैसे ये यहाँ से काले पॉइंट से जो आपके डिवाइस के स्क्रीन को चीरती हुई जो बाहर आएगी that will be Z axis, ठीक है ना। तो आपने प्लेन पे रेस्ट्रिक्ट करा दिया तो जेड कोऑर्डिनेट तो ऑलवेज जीरो ही आएगा भाई, तो जेड कोऑर्डिनेट ऑलवेज जीरो ही आएगा, तो उसको ना भी लिखे तो भी चलेगा। तो जेड is restricted, समझ में आ रही है ना बात मेरी। तो, अ, अगर मैं पांच पार्टिकल लूँ, जैसे ये ले लिया मैंने, तो इनिशियल degrees of freedom क्या थी बताइए मुझे। अगर मैं पांच पार्टिकल लूँ तो इनिशियल degrees of freedom थी फाइव इंटू थ्री, समझ में आ रही ना बात मेरी। और फाइनल degrees of freedom क्या हो गई, जो हर एक पार्टिकल है उसके दो ही दो ही बचे, ठीक है ना। आपने एक कंस्टेंट लगा, लगा दिया है हर पार्टिकल पे, पर particle you have put one constant, ठीक है ना। सो पर पार्टिकल अगर आपने एक कंस्टेंट डाला है तो fifteen minus five is equal to ten, ठीक है ना, समझ में आ रही है बात। तो बी, बी का आंसर जो है टेन के बराबर आएगा, ठीक है ना। सो ये सब एक्सप्लेन करते आना चाहिए, ठीक है ना। तो वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है basically. Each particle requires two coordinate to specified position in plane. अब एक्स वाई प्लेन में रेस्ट्रिक्ट कर दिया तो दो ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल होंगे, एक्स और वाई, जेड तो हो नहीं सकता, क्योंकि जेड जैसे ही आएगा तो स्पेस बन जाएगा, प्लेन रहेगा ही नहीं। समझ में आ रही है ना बात। तो, uh, two coordinate to specified position in the plane, thus five into two is equal to ten coordinates are needed to specify the position of all particles, ठीक है ना। समझ में आ रही बात मेरी। फाइव इंटू टू बहुत आसान है। So degrees of freedom of the system F equal to ten, ठीक है ना। मैंने अलग ढंग से समझाया था, मैंने five into three minus five into one करके समझाया था, तो भी जवाब तो दस ही आया था ना भाई, ठीक है ना। तो आप ऐसे निकालो चाहे ऐसे निकालो, बात एक ही है, ठीक है ना। अब ये थर्ड वाला क्या बोल रहा है, five particles moving freely in space, ठीक है ना। अब ये तो सबसे आसान है दोस्तों, थर्ड नंबर, ठीक है ना। अभी बताया मैंने पांच पार्टिकल है स्पेस में फ्रीली मूव करेंगे तो थ्री इंटू फाइव आएगा, क्योंकि हर एक पार्टिकल के लिए तीन तीन इंडिपेंडेंट होंगे, एक्स वाई जेड के अलॉन्ग, पार्टिकल वन के लिए एक्स वाई जेड के अलॉन्ग, ठीक है ना, पार्टिकल टू के लिए एक्स वाई जेड के अलॉन्ग, पार्टिकल थ्री के लिए एक्स वाई जेड के अलॉन्ग। ऐसा अगर आप देखोगे तो पांच पार्टिकल है आपके, तो फाइव इंटू थ्री हो जाएगा। समझ में आ रही है ना बात।
So five into three equal to fifteen, ठीक है ना। तो degrees of freedom, uh, C के लिए फिफ्टीन हो गई। नाउ, uh, डी क्या बोल रहा है, two particles connected by rigid rod moving freely in a plane, ठीक है ना। दो पार्टिकल है कनेक्टेड है एक रिजिड रॉड द्वारा और वो, ब-, ब-, जो प्लेन में मूव कर रही है वो रिजिड रॉड, समझ में आ रही है ना बात मेरी। तो प्लेन में मूव कर रही है, ये चीज़ point number one to be noted है। मतलब अगर आप freely moving in plane consider करते हो तो टू, ठीक है ना, दो पार्टिकल है और प्लेन में मूव कर रहे हैं, प्लेन में मूव कर रहे हैं तो क्या होगा, your, uh, number of degrees of freedom for each particle will be two. पर एक और कंस्ट्रेंट उसने डाल दिया है कि रिजिड रॉड से कनेक्टेड है। अगर रिजिड रॉड से कनेक्टेड होंगे दो पार्टिकल्स तो मुझे बताइए रिजिड रॉड की डेफिनेशन से ही रिजिड रॉड एक ऐसी रॉड होती है जिसका डिस्टेंस कभी भी चेंज नहीं होता है, वो कंप्रेस भी नहीं होती और वो एक्सपांड भी नहीं होती। तो अगर ऐसी रॉड के, अ, दो एंड पे दो पार्टिकल रखा हूँ मैंने तो उनके बीच का डिस्टेंस कभी भी चेंज नहीं होने वाला है। समझ में आ रही ना बात मेरे। तो उनके बीच का डिस्टेंस चूंकि चेंज नहीं होगा, as the rod is incompressible और रिजिड, वो एक्सपांड नहीं हो सकती, कंप्रेस नहीं हो सकती, तो ये डिस्टेंस ऑलवेज फिक्स हो गया, ठीक है ना। तो आपने कितने कंस्ट्रेंट लगा दिए, आपने, आ, ये जो है इस, इसके मोशन पे आपने दो, दोनों पार्टिकल के मोशन पे एक एक कंस्ट्रेंट लगाया, ठीक है ना। कौन सा कौन सा कंस्ट्रेंट लगाया भाई आपने, आपने इस, इस पार्टिकल के मोशन पे एक कंस्ट्रेंट ये लगाया कि ये इ-, इसके, इससे फिक्स रहेगा, ठीक है ना। तो एक दोनों पे एक कंस्ट्रेंट लगा है कि आप, आप देखिए यहाँ पे देखिए, ठीक है ना, X one comma Y one थे इसके और X two comma Y two थे इसके, ठीक है ना। अब यहाँ पे कंस्ट्रेंट कुछ इस तरीके से लिखा जा सकता है, क्योंकि डिस्टेंस फिक्स रहेगा तो डिस्टेंस फार्मूला यूज करोगे, ठीक है ना। डिस्टेंस फार्मूला यूज करोगे तो डिस्टेंस फार्मूला क्या होता है, X one minus X two whole square plus Y two minus Y two, Y, Y one minus Y two whole square equal to C square, ये है ना डिस्टेंस फार्मूला। तो डिस्टेंस क्योंकि रिजिड रॉड से कनेक्टेड है तो डिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा, डिस्टेंस कांस्टेंट रहेगा तो equation of constant distance equation के बराबर आएगी, ठीक है ना। तो एक कंस्टेंट डाला है आपने, ठीक है ना, और आपके दो पार्टिकल के दो degrees of freedom थे, आपने एक कंस्टेंट डाला तो एक को माइनस कर दोगे, क्योंकि जितने इनिशियल degrees of freedom होती है प्लेन में मूव कर रहे थे इसलिए पर पार्टिकल की दो थी और ऐसे दो पार्टिकल थे तो टू इंटू टू हो गया। और आपने एक रे-, रेस्ट्रिक्शन ये डाल दिया, एक रेस्ट्रिक्शन डाला तो एक को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो टू इंटू टू यानी कि four minus one equal to three आएगा। समझ में आ रही है ना बात मेरी। तो degrees of freedom जो है एफ इक्वल टू थ्री हो जाएगा। समझ में आ रही है बात मेरी। अब काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पे कंफ्यूजन ऐसा हो जाता है, वो बच्चे क्या बोलते हैं कि देखिए sir initial degrees of freedom two equal to two है, टू इंटू टू है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वो बोलते हैं कि ये वाले पार्टिकल का एक कंस्ट्रेंट हो गया तो टू, अ, वन इंटू वन हो गया बोलते हैं, ठीक है ना।
ये वाले पार्टिकल का एक कंस्ट्रेंट हो गया कि वो इससे डिस्टेंस फिक्स रहेगा उसका, ठीक है ना। और वो क्या बोलते हैं, ये सेकंड पार्टिकल का ये कंस्ट्रेंट हो गया, बोलते हैं कि वो उसका भी डिस्टेंस फिक्स रहेगा, यानी कि वन इंटू वन, ठीक है ना। तो वो क्या कैलकुलेट करते हैं, four minus one minus one करते हैं, तो ये टू हो जाता है। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों, दिस इज नॉट करेक्ट। क्यों करेक्ट नहीं है? क्योंकि आपने ये देखिए ना, डिस्टेंस फार्मूला तो एक ही है ना। डिस्टेंस फार्मूला आप चाहे या इससे इसका डिस्टेंस लिखिए, चाहे इससे इसका डिस्टेंस लिखिए, distance formula is always going to be the same, and as the distance formula is going to be the same, there is only one constraint, there are not two constraints, ठीक है ना। ऐसा तो नहीं है ना कि एक्स वन वाई वन का distance x two y two से अलग, अलग है और एक्स एक दूसरे के पूरक है ना। जो सेकंड पार्टिकल है उसका डिस्टेंस जो वन पार्टिकल से होगा वही तो वन पार्टिकल का डिस्टेंस सेकंड पार्टिकल से होगा ना, तो एक दूसरे को पूरक है वो, तो एक ही एक ही कंस्ट्रेंट आ रहा है आपका, ठीक है ना। तो ये वाली भूल मत करना कि four minus one minus one कर दिया, ऐसा नहीं होगा, फोर माइनस वन ही होगा और वो थ्री के बराबर आएगा। तो number of degrees of freedom equal to four minus one equal to three, ठीक है ना। So this is the thing, ठीक है। So thank you very much for watching. ऐसे ब्रेन स्टॉर्मिंग आप लोगों को करते रहनी है और तो आप लोगों का physics optional बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। एंड जय हिंद जय भारत, अपना ख्याल रखें। और आज का प्रीलिम्स खराब गया है तो डिसहार्टन नहीं होना है, ठीक है ना। काफ़ी सारे लोग डिसहार्टन हो जाते हैं, ठीक है। डिसहार्टन होने के लिए नहीं बनी है एग्ज़ाम। ऐसे कई लोग बैठे हैं जो ऑल इंडिया रैंक्स में आते हैं, पाँच पाँच छः छः अटैम्प्ट देने के बाद आते हैं। तो ये, ये एग्ज़ाम कोई हलवा एग्ज़ाम नहीं है, अपनी काबिलियत पे शक मत करने लग जाना, ठीक है ना। Thank you very much. जय हिंद जय भारत। अपना।